यही मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ, आप दुनिया की तस्वीर वर्तमान में देख रहे होंगे, कुछ तो हमें इन चीज़ों को देखना पड़ेगा, क्या है इन सब का कारएगा। और तब भी हम इत्यास की इन परतों को धूड़ने का प्रियास नहीं कर रहे हैं कि इस प्रकार की दुर्भाग्यपूर इस तिदी क्यों वहाँ पर पैदा हुई है, क्यों पैदा हुई है। आने वाले संकट के लिए फिर से एक चुट होकर के कारी के जाने की आउसकता है। इसके लिए एक चुट होकर के लड़ने की आउसकता है। राम मंदिर का निर्मान ये केवल मंजिल नहीं है। एक पड़ाव है पड़ाव है और इस पड़ाव को आगे धी निरंतरता देनी है। क्योंकि स्कनात्न धर्म की मजबुती इन सब अभ्यानों को एक नई गभी देता है। जातिवाद से मुख्ष, छवाचूत और अस्प्रिसता से मुख्ष एक ऐसे समाज की स्थापना करना है जिसके लिए प्रभुसिर राम ने अपना पुरा जीवन समर्टिक किया था। और इसलिए तो अयुद्या दहां में उस प्रकार का प्रियास किया गया है। अयुद्या को उसकी पैचान मिले। इस पैचान में अयुद्या के संतों का गौरोदी बढ़ाया है। हरा अयुद्या वासी को देश के अंदर गौरवानित किया है। कोई भी अयुद्यावास की देश के अंदर जाता है हर देक्ट उसे सम्मान की निगाहों से देखता है हमें इस सम्मान को परकरार रखने करें पर अपने इस स्कर पर ही प्रियास करना होगा सम्मान मिलता नहीं, मिले विस सम्मान को संग्रक्सित करना, उसको सुरक्सित रखना, अगर इस दिसामे हमारा प्रियास सार्फक हुआ, तो एक लंबे समय तक आप सब इस सम्मान के पात्र बने रहेंगे, और यह हमारा प्रियास होना चाहिए, और यही कारे यहाँ पर डवल सरकार कर रही है